प्रिय छात्रों, आज की हिंदी तासिका में हम लेखन विभाग की ओर आगे बढ़ेंगे। विज्ञापन लेखन यह सीखेंगे। विज्ञापन यानी एडवर्टाइजमेंट जिसे अंग्रेजी में कहा जाएगा और मराठी में जाहिरात जिसे कहा जाएगा, यही हमारा हिंदी का विज्ञापन लेखन कहलाएगा। विज्ञापन यानी वी अधिक ज्ञापन, वी यानी विशेष, ज्ञापन यानी जानकारी देना, यानी कि किसी के बारे में विशेष रूप से जानकारी देने वाला। अब किसी के बारे में यानी कि कोई व्यक्ति, वस्तु, स्थान, वस्तु में बहुत सारी सब कुछ चीज़ें आ जाती है, इन सभी का विशेष रूप से जो जानकारी दी जाती है उसे विज्ञापन कहते हैं। तो देखिए, विज्ञापन किसी वस्तु की अधिक प्रसिद्धि और बिक्री हेतु अधिक प्रचार करने के लिए थोड़े शब्दों में ही जनसाधारण तक पहुंचाने हेतु बनाए जाते हैं। यानी कि कोई वस्तु है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा बेचना चाहते हैं तो उसके लिए सभी लोगों तक पहुंचने का विज्ञापन यह एक अच्छा माध्यम है। विज्ञापन का उद्देश्य अधिक से अधिक लोगों तक जानकारी पहुंचाना होता है। वर्तमान समय में विज्ञापन को देखकर और उससे प्रभावित होकर लोग उस वस्तु को खरीदते हैं। आजकल हम देखते हैं टीवी में कोई भी सीरियल देखा जाए या कोई पिक्चर हो या न्यूज़ हो, बीच बीच में ऐड आते ही रहते हैं, यानी कि वही विज्ञापन होता है। और उसी तरह से पेपर में भी विज्ञापन यह होता है। आज का युग जो है प्रचार और प्रसार माध्यमों का युग है। प्रचार प्रसार में विज्ञापन एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। विज्ञापन के प्राय तीन प्रकार होते हैं। पहला है व्यक्ति संबंधी विज्ञापन, दूसरा वस्तु सेवा संबंधी विज्ञापन, तीसरा है स्थान संबंधी विज्ञापन। अब इन सभी को हम थोड़ा-थोड़ा अच्छे से समझने की प्रयास करेंगे। पहला है व्यक्ति संबंधी विज्ञापन। इस विज्ञापन में विशेष रूप से व्यक्तियों संबंधी जानकारी दी या हासिल की जाती है। देखिए, व्यक्ति संबंधी विज्ञापनों का उद्देश्य किसी कार्य या किसी पद पर नियुक्ति के लिए योग्य व्यक्ति की खोज करना होता है। ऐसे विज्ञापन नौकर, चौकीदार, सेल्समैन, रसोइया, मैकेनिक, ड्राइवर, इलेक्ट्रिशियन, शिक्षक, मैनेजर आदि के बारे में होते हैं। ये विज्ञापन प्राय अखबारों में दिए जाते हैं। यानी कि किसी को समझिए अभी गाड़ी चलाने के लिए ड्राइवर की आवश्यकता है, कहीं वॉचमैन या सुरक्षा गार्ड की आवश्यकता है, तो ये होता है व्यक्ति संबंधी विज्ञापन। दूसरा प्रकार आता है वस्तु या सेवा संबंधी विज्ञापन।
वस्तु और सेवा संबंधी विज्ञापनों में किसी विक्रय योग्य वस्तु या सेवा के बारे में आकर्षक जानकारी देकर उसे खरीदने के लिए लोगों को ललचाया जाता है। यानी कि जो भी चीज़ बेचने योग्य होगी, उसे जो है आकर्षक रूप से थोड़ा सा उसे अच्छे ढंग से बनाकर, सजा संवार कर जो है हमारे सामने पेश किया जाता है। ऐसे विज्ञापन अखबार, रेडियो, टेलीविज़न और इंटरनेट पर प्रसारित होते हैं। इनमें केश तेल, शैम्पू, साबुन, पाउडर तथा खाद्य पदार्थों से लेकर व्यायामशाला, स्वास्थ्य शिविर, फर्नीचर, मोबाइल, कंप्यूटर, कपड़े, गहने और नई नई वस्तुएँ, इसमें फिर फ्रिज, वॉशिंग मशीन, मिक्सचर, ये हर चीज़ जो है सभी वस्तुओं तक के विज्ञापन इसमें शामिल होते हैं। तीसरा प्रकार है स्थान संबंधी विज्ञापन। अब किसी कहीं जगह पर कोई घर बेचना है, खरीदना है, दुकान बेचनी है, खरीदनी है, यानी कि स्थान, जगह, इसके बारे में संबंध में जो विज्ञापन होता है वो स्थान संबंधी विज्ञापन कहलाता है। देखिए, स्थान संबंधी विज्ञापनों में मकान, फ्लैट, दुकान आदि के लिए किराए पर देने या बेचने या खरीदने से संबंधित विज्ञापन शामिल होते हैं। ये हो गए तीन प्रकार विज्ञापन के। अब हम देखते हैं परीक्षा में हम विज्ञापन किस तरह से लिखें, यानी कि विज्ञापन तैयार करते समय आवश्यक बातें क्या-क्या होनी चाहिए, इन बातों को हमें ध्यान में रखकर विज्ञापन बनाना है। देखिए, विज्ञापन की भाषा सरल, शुद्ध, शिष्ट, सुबोध और आकर्षक होनी चाहिए। विज्ञापन लिखते समय कम से कम शब्दों का प्रयोग होना चाहिए और उन्हीं कम शब्दों में पूरा पूरा आशय व्यक्त होना चाहिए। विज्ञापन में विषयानुरूप घोषवाक्य का प्रयोग करें तो विज्ञापन अधिक प्रभावी होता है। विज्ञापन की भाषा शैली उपभोक्ता पर असर करने वाली, चुटीली एवं समय के अनुसार होनी चाहिए। विज्ञापन यथासंभव संक्षेप में ही लिखना चाहिए, यानी कि एकदम कम से कम शब्दों में, छोटे में लिखना चाहिए। जिसका विज्ञापन करना है उसका नाम स्पष्ट और आकर्षक ढंग से दिखाना चाहिए। अगली आवश्यक बातों में विज्ञापन को अधिक आकर्षक बनाने के लिए अलंकारिक, काव्यमय और प्रभावी शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। इसमें ग्राहकों की बदलती रुचि और आवश्यकताओं के अनुसार वर्णन होना चाहिए। विज्ञापन में छूट का उल्लेख करना हर समय आवश्यक नहीं है, क्योंकि इसमें उत्पादन की गुणवत्ता महत्वपूर्ण होती है, यानी कि चीज़ कितनी अच्छी है, कितनी टिकाऊ है, ये होना चाहिए। उसके पीछे पचास टक्के छूट, बीस टक्के छूट, यही हर चीज़ में होना आवश्यक नहीं माना जाता है।
और ध्यान देने योग्य बात, विज्ञापन में आवश्यकता अनुसार पता, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी लिखना आवश्यक है, बहुत ज़रूरी है। जहाँ कहीं कोई चीज़ का विज्ञापन दिया जा रहा है तो वो मिलने का पता, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी ये ज़रूरी होता है। विज्ञापन लिखते समय केवल कलम का प्रयोग करें, स्केच पेंसिल इस्तेमाल नहीं करनी है। चित्र या डिज़ाइन बनाना आवश्यक नहीं है। जैसे कि कोई शिक्षक चाहिए, ड्राइवर चाहिए, यहाँ पर हम किसी व्यक्ति का चित्र नहीं बना पाते हैं। अगर बना लें तो बहुत अच्छी बात है, वरना कोई ज़रूरत नहीं हो सकती। विज्ञापन लेखन में 50 से 60 शब्दों में सभी आवश्यक मुद्दों का समावेश हो जाना चाहिए। ज़्यादा बड़ा लंबा चौड़ा विज्ञापन कोई देखना नहीं पसंद करता है। तो चलिए हम एक एक करके सभी विज्ञापन यहाँ पर देखेंगे, हम उसे समझने का प्रयास करेंगे। पहला है व्यक्ति संबंधी विज्ञापन। हमें एक पीटी शिक्षिका चाहिए, यानी कि एक अध्यापक की आवश्यकता है। अब देखिए किस तरह से बनाना है। बनाते समय पूरा एक चौकोन बक्सा पूरा बना लेना चाहिए, फिर उसमें बीच बीच में हमें योग्य जैसा लगता है उस तरह से हमें आकर्षक बनाने के लिए थोड़ा बहुत उसमें डिज़ाइन या अलग ढंग से हम उसे पेश कर सकते हैं। देखिए पीटी शिक्षिका चाहिए, मोटे अक्षरों में बोल्ड आ चुका है यहाँ पर, यानी कि ये शीर्षक जो है आकर्षक और बड़े अक्षरों में दिखाई दे रहा है। सरकार द्वारा मान्य lotus girls school Panchgani Maharashtra के लिए पीटी शिक्षिका की तत्काल आवश्यकता है, यानी कि कहाँ पर पीटी शिक्षिका चाहिए ये हमने बता दिया। अब उसी के नीचे ध्यान दे, यानी कि ध्यान देने योग्य बात, यानी कि यहाँ पर देखिए विशेषता बताई है कि शिक्षिका के लिए टीचर्स हॉस्टल की भी वैकल्पिक व्यवस्था है, यानी कि वहाँ पर रहने का इंतजाम भी किया गया है। फिर से कृपया दिनांक 2 मई 2021 से 10 मई 2021 तक ऑनलाइन डब्ल्यू डब्ल्यू जो भी जहाँ पर हमारा एड्रेस है, फ़ोन नंबर है, उस तरह से उस पते का भी सब यहाँ पर जानकारी इसमें दे दी गई है। और बताया गया है कि इसी पते पर यानी कि इसी ईमेल आईडी पर जो है आपको आवेदन मेल करना है। आजकल सब कुछ ऑनलाइन चल रहा है, इस तरह से ये हम बता सकते हैं। और देखिए अंत में वहाँ पर अधिक जानकारी के लिए फिर मोबाइल नंबर जो भी है वो दे दिया गया है और इसी पर संपर्क करने के लिए कहा गया है। यानी कि जो हमारा व्यक्ति संबंधी विज्ञापन है पूरी तरह से इस तरह बनकर तैयार हो गया। अगला दूसरा प्रकार अब हम देखते हैं वस्तु वस्तु संबंधी विज्ञापन। अब यहाँ पर है ब्रेन टॉनिक, एक टॉनिक का विज्ञापन दिया जा रहा है। ये देखिए, स्कॉलर ब्रेन टॉनिक, अब यहाँ पर इसकी विशेषता वगैरह बताई गई है। एकाग्रचित्तता को बढ़ाने वाली गुणकारी बड़ी जड़ी बूटियों का मिश्रण, यानी कि ये टॉनिक किससे बनाया गया यह यहाँ पर बताया गया है। याददाश्त को बढ़ाइए, कामयाब बनाइए, ये देखिए छोटा सा स्लोगन यहाँ पर दिया गया है। किस तरह से वो उससे सूट होता है कि ब्रेन टॉनिक यानी कि याददाश्त बढ़ाने के लिए है, इस तरह से वहाँ पर बता दिया गया है। यहाँ पर मूल आशय इसी में हमारा व्यक्त हो चल हो चुका है। क्या आपका पढ़ने में ध्यान नहीं लगता? क्या आप पढ़ा हुआ सब भूल जाते हैं? इस तरह से हम जो माल बेचना चाहते हैं उसके लिए हमें ये बातें बतानी होती है। तो विज्ञापन बनाते समय आकर्षक दिखने के लिए कुछ अलग ढंग का प्रयोग यहाँ पर किया गया है और वहाँ पर बताया गया है कि तो आज ही से ले लें स्कॉलर ब्रेन टॉनिक। इसमें फिर अब यहाँ पर इस विज्ञापन में याददाश्त को बढ़ाने के लिए टॉनिक और गोलियों का जो है विज्ञापन दिया जा रहा है। ऊपर टॉनिक की बोतल बता दी गई है और नीचे यहाँ पर अब देखिए बताया जा रहा है कि गोलियाँ भी उपलब्ध हैं। तीस अंत में जो है हर पैक पर बीस टक्के छूट, ये विशेषता बताई है और बताने के लिए वहाँ पर पता, ईमेल आईडी सब बता दिया गया है। तो इस तरह से यह वस्तु संबंधी विज्ञापन भी हमने अभी देख लिया। और अंतिम प्रकार जो है अब हम देखेंगे स्थान संबंधी विज्ञापन। यह विज्ञापन है पर्यटन स्थल पर ठहरने के लिए एक रिसोर्ट का विज्ञापन बनाया गया है। अब यहाँ पर इसमें विशेषता बताई गई है, समुद्री किनारा, शांत वातावरण, शीतल हवा, हरा भवा, हरा भरा उपवन। इस तरह से विशेषताओं को लेकर ये विज्ञापन बनाया गया है। यहाँ जिस तरह से हमने वस्तु संबंधी विज्ञापन में बोतल का चित्र बनाया था, अब यहाँ पर नहीं बना पाए हैं। तो इसके लिए जो है स्थान संबंधी यानी कि एक रिसोर्ट का चित्र आप यहाँ पर बना सकते हैं, लेकिन कोई आवश्यकता भी नहीं है। तो देखिए, क्या आप शहर की भीड़ भाड़ आपाधापी से ऊब चुके हैं और कुछ दिनों के लिए कहीं घूमने फिरने का मन बना रहे हैं? तो आइए समुद्र की समुद्र की लहरों से आती हुई शीतल पवन का आनंद लुटने। शांत वातावरण, सुंदर समुद्री बीच, हरा भरा उपवन जो आपका मन मोह ले, पाँच एकड़ में फैला हुआ मनोहारी रिसोर्ट, दो दिन दो रात प्रति व्यक्ति रुपए दो हजार। संपर्क करें, मोबाइल नंबर वहाँ दिया गया है।
तो इस तरह से वस्तु संबंधी यह भी विज्ञापन हमने देख लिया, यानी कि वहाँ की जो रिसोर्ट की जो विशेषता बताई गई है कि वो जो है वहाँ के आसपास किनारा समुद्री किनारा है, वहाँ का वातावरण शांत है, हवा शीतल है, हरा भरा उपवन है। इस तरह से रिसोर्ट का जो है विज्ञापन हमने बना दिया है। तो यानी कि ये वस्तु संबंधी विज्ञापन हो गया। विज्ञापन लेखन में अगर कोई दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।